नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम। ये एक बहुत छोटी सी चीज़ है मेरे हाथों में, लेकिन बड़े काम की चीज़ है। आप जानते हैं, देश में शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां माचिस की ऐसी डिब्बी नहीं हो। धनी हो या अमीर, हर घर में इसकी ज़रूरत पड़ती है और यह शायद सबसे कम कीमत में मिलती रही है अब तक। हर घर में होती है, पूजा के लिए हो, रसोई गैस का चूल्हा जलाने के लिए या फिर धूम्रपान के लिए, जन्मदिन और दूसरे मौक़ों पर मोमबत्तियां जलाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अब दूसरे सामानों की तरह माचिस की डिब्बी भी महंगी होने वाली है और वह भी इसकी कीमत दोगुनी हो जाएगी। बीते 14 वर्षों से इसकी कीमत स्थिर रही है, लेकिन अब दोगुनी होने वाली है। आज चर्चा करूंगा इसी की, बताऊंगा क्या वजह है कीमतें दोगुनी होने की। जचे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। साथ ही राजस्थान सीरीज के पर्यटन वाले वीडियो भी देखते रहें, मुझे उम्मीद है आपको जचेंगे। बीते 14 वर्षों में हर चीज़ महंगी हो गई है। घरेलू इस्तेमाल की हो, पेट्रोल हो, डीजल हो, रसोई गैस हो, कपड़े हो, स्कूलों की फीस हो, यानी तमाम चीज़ें, ट्रेन या हवाई जहाज़ के टिकट हों। लेकिन माचिस की इस डिब्बी की कीमत एक रुपये ही रही है, लगातार 14 वर्षों से एक रुपये रही है। लेकिन अब यह महंगी होने वाली है। इसकी कीमत अब एक दिसंबर से दो रुपये हो जाएगी और इसके पीछे दलील दी जा रही है कि कच्चे माल की बढ़ती कीमतों की वजह से ही इसकी कीमत बढ़ाई जा रही है। तमिलनाडु में यह उद्योग है, माचिस की तमाम डिब्बियां तमिलनाडु में बनती रही हैं, शिवाकाशी और उसके आसपास आप जानते होंगे। इस उद्योग में लगभग चार लाख लोग काम करते हैं और इनमें नब्बे फीसदी से ज़्यादा महिलाएं हैं। माचिस की कीमतें बढ़ने के बाद इन कर्मचारियों का भुगतान भी बेहतर होने की उम्मीद है। यह लोग बहुत कम पैसों में काम करते हैं और शिवाकाशी और आसपास के इलाकों में यह एक तरह से घरेलू उद्योग है। इसी सप्ताह शिवाकाशी में all India chamber of matches की बैठक में इस कीमत को बढ़ाने का फैसला किया गया। इससे पहले 2007 में इसकी कीमत 50 पैसे से बढ़ाकर एक रुपये की गई थी और उसके 12 साल पहले यानी उन्नीस सौ पंचानवे में माचिस के दाम 25 पैसे से बढ़ाकर 50 पैसे किए गए थे।
माचिस निर्माताओं का कहना है कि माचिस के इस्तेमाल में चौदह वस्तुओं का माचिस बनाने में इस्तेमाल किया जाता है और उन सब की कीमतें बढ़ गई हैं। एक किलो लाल फास्फोरस की कीमत अब चार सौ पच्चीस रुपये से बढ़कर लगभग दोगुनी, यानी आठ सौ दस रुपये हो गई है। इसी तरह 10 अक्टूबर से कागज़, स्प्लिंट्स, पोटेशियम क्लोरेट और सल्फर की कीमतों में भी बेतहाशा वृद्धि हुई है। वहीं मोम की लागत अंठावन रुपये से बढ़कर अस्सी रुपये और माचिस की डिबिया की लागत छत्तीस रुपये से बढ़कर पचपन रुपये हो गई है। इंटरनल बॉक्स बत्तीस रुपये से बढ़कर अट्ठावन रुपये हो गए हैं। अब मैं बताता हूँ भारत में माचिस की शुरुआत कब से हुई। भारत में दरअसल माचिस की शुरुआत वर्ष अठारह सौ पंचानवे में हुई थी, यानी एक सौ छब्बीस साल पहले, और इसकी पहली फैक्ट्री अहमदाबाद में और उसके बाद दूसरी फैक्ट्री कोलकाता में खुली थी, जिसे तब कलकत्ता के नाम से जाना जाता था। भारत में सबसे पहले स्वीडन की एक कंपनी ने ही माचिस बनाने की कंपनी खोली थी। यह company Western India match company के नाम से काम कर रही है और भारत में फ़िलहाल माचिस की कई कंपनियां हैं, लेकिन कुछ ही फैक्ट्रियां ऐसी हैं जिनका सारा काम मशीनों से होता है, वरना ज़्यादातर में हाथों से ही माचिस बनाई जाती है। National small match box manufacturing repeat national small match box manufacturer association के सचिव बी एस सेतुरथिनम का कहना है कि माचिस के हर बॉक्स में, हर डिब्बी में 50 तीलियां होती है। माचिस निर्माता 600 माचिस का एक बंडल दो सौ सत्तर रुपये से 300 रुपये तक में बेच रहे हैं थोक में, लेकिन अब इसकी कीमत 430 से 480 रुपये प्रति बंडल करने का फैसला किया गया है। इसमें बारह फीसदी जीएसटी और परिवहन की लागत शामिल नहीं है। अब इन 14 सालों में माचिस की कीमतें तो समान बनी रही, यानी एक रुपये, लेकिन कितना, कौन सी चीज़ कितनी महंगी हुई यह भी मैं आपको संक्षेप में बता दूं। अक्टूबर 2007 में डीजल की कीमत दिल्ली में करीब तीस रुपये अड़तालीस पैसे प्रति लीटर थी, जो आज पंचानवे रुपये सत्तानवे पैसे हो चुकी है। यानी पिछले 14 वर्षों में डीजल की कीमत तीन गुने से भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसी तरह अक्टूबर 2007 में दिल्ली में पेट्रोल की कीमत तैंतालीस रुपये बावन पैसे थी, जो अब एक सौ सात रुपये चौबीस पैसे तक पहुंच गई है। यानी इस अवधि में इसकी कीमत ढाई गुने बढ़ गई है, ढाई गुने से ज़्यादा बढ़ गई है। अगर एलपीजी यानी घरेलू गैस सिलेंडर की बात करें तो 14 साल पहले अक्टूबर 2007 में एलपीजी सिलेंडर की कीमत थी दो सौ इक्यासी रुपये साठ पैसे, जो अब आठ सौ निन्यानवे रुपये पचास पैसे हो गई है। यानी इसमें तीन गुने से भी ज़्यादा वृद्धि हुई है।
सरसों का तेल घर घर में इस्तेमाल होने वाले सरसों के तेल की बात करें तो अक्टूबर 2007 में इसकी कीमत पचास रुपये प्रति लीटर थी, जो अब दो सौ रुपये लीटर का आंकड़ा पार कर चुकी है, यानी 14 वर्षों में यह तेल चार गुने से ज़्यादा महंगा हो गया है। पिछले 14 वर्षों में अमूल और मदर डेयरी के फुल क्रोम, फुल क्रीम दूध की कीमत भी ढाई गुने से अधिक बढ़ चुकी है। 14 साल पहले अक्टूबर 2007 में अमूल और मदर डेयरी का फुल क्रीम दूध बाईस रुपये प्रति लीटर बिकता था। इस समय मदर डेयरी के फुल दूध क्रीम की कीमत प्रति लीटर सत्तावन रुपये और अमूल के फुल क्रीम दूध की कीमत अट्ठावन रुपये प्रति लीटर है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इससे मोटी मोटी जो चीज़ें मैंने बताई जिनका आम जीवन, रोज़मर्रा के जीवन पर असर पड़ता है, उसमें तीन गुने से चार गुने तक की वृद्धि हुई है, जबकि माचिस की कीमतें जस की तस बनी रही। उन्नीस सौ पचानवे में बढ़ी थी, उसके बाद 2007 और अब 2021 में। ये खबर एक छोटी है, लेकिन मुझे लगा दिलचस्प है। आपने शायद खबर देखी भी होगी, लेकिन मुझे लगा बाकी चीज़ों के साथ तुलना करके इसको बताना बेहतर होगा, तब समझ में आएगा कि माचिस की कीमतें कितनी कम थी और बाकी चीज़ों की कीमतें कहाँ पहुँच गई हैं, आसमान छूने लगी हैं। <coughs> आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।